नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अगर आप reet, ctet या किसी भी राज्य की टेट भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों आप सही वीडियो पर आए हैं। hindi vyakaran का हमारा आज का टॉपिक रहेगा विलोम शब्द। दोस्तों विलोम शब्द से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर, और क्वेश्चनों की संख्या रहेगी अड़तीस। दोस्तों अड़तीस अगर ये क्वेश्चन है तो आपके अड़तीस विलोम शब्द तैयार होंगे, और ये अड़तीस विलोम शब्द वही है जो बार बार एग्जामों के अंदर क्या है पूछे जाते हैं दोस्तों। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना दोस्तों, और Kuchaman online classes YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। हर एक क्वेश्चन का आपको कमेंट आंसर है वो करते रहना है दोस्तों। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हर एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहेगा, आपको आंसर है वो कमेंट करना है। पहला है कृपा। कृपा का विलोम शब्द क्या होगा दोस्तों? आवेश होगा, आवेग होगा, क्रोध होगा या उद्वेग होगा? तो शब्द क्या दिया है आपको? शब्द दिया है कृपा, और कृपा का विलोम शब्द क्या होता है दोस्तों? कृपा का विलोम शब्द होता है क्रोध। तो आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे? सही ऑप्शन है जो यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अचल का विलोम शब्द बताना है। ऑप्शन है ए ऑप्शन है स्थिर, बी ऑप्शन है गतिशील, सी ऑप्शन है आपका सचल और द ऑप्शन है चलायमान। तो यहाँ पे देखिए आपको जो शब्द दिया है वो दिया है अचल, और अचल का जो आपके विलोम शब्द होता है दोस्तों वो होता है सचल। क्या होता है? सचल होता है दोस्तों। तो आपके सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन स दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अनिवार्य का विलोम शब्द बताना है। ए ऑप्शन है आपका स्वेच्छा, बी ऑप्शन है आवश्यक, सी ऑप्शन है ऐच्छिक और द ऑप्शन है प्रशांकित प्रष्टांकित। तो जो शब्द दिया है आपको वो दिया है अनिवार्य, और अनिवार्य का सही विलोम शब्द क्या होता है दोस्तों? अनिवार्य का ऐच्छिक होता है। और आपने बीए बीएससी की है दोस्तों, आपको पता है ऐच्छिक विषय और अनिवार्य विषय वहां पे आपके थी दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट की ओर दोस्तों। कम समय के अंदर दोस्तों हम क्वेश्चन करेंगे क्योंकि एग्जामों का समय चल रहा है, कम ही समय के अंदर सभी एग्जामें होने वाली है, तो जितना कम समय में आपको ज़्यादा ज्ञान दिया जा सके वही हमारा उद्देश्य है। नेक्स्ट देखते हैं अनागत। अनागत का आपको क्या बताना है? विलोम बताना है। ए ऑप्शन है आपका आगत, बी ऑप्शन है विगत, सी ऑप्शन है भूतकालिक और द ऑप्शन है वर्तमान। शब्द क्या दिया है? अनागत। अनागत का पूछा है आपको विलोम, तो अनागत का होता है आगत दोस्तों। ए ऑप्शन आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट है आपका पांच नंबर, शब्द दिया है आपको अवनी। अवनी का विलोम बताना है। ऑप्शन है ए ऑप्शन है आपका आकाश, बी ऑप्शन है आपका आसमान, सी ऑप्शन है आपका अंबर और द ऑप्शन है आपका नभ। तो अवनी, अवनी का आपके विलोम होता है अंबर दोस्तों। स ऑप्शन आपका है जो क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट छह नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अत्यधिक, अत्यधिक का विलोम होगा।
ऑप्शन ए है अल्प, ऑप्शन ब है न्यून, ऑप्शन स है अत्यल्प और ऑप्शन द है जरासा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अत्यधिक का आपको क्या बताना है, वो विलोम शब्द बताना है। और सभी जो क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन आ रहे हैं सेम से ऑप्शन आ रहे हैं और सभी आपको ऐसा लग रहा है कि ये है जो क्या है, सभी अत्यधिक के विलोम है। तो दोस्तों जल्दी से कमेंट करो और जिन मित्रों ने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया लाइक करिए, शेयर नहीं किया है वो शेयर कर दें और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और जो मेरे साथी फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं उनसे मेरा अनुरोध है कि वीडियो के ऊपर आपको चैनल की लिंक दी गई है, वहाँ पे जाइए और यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों वही क्विज यहाँ पे रहेगी जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। मिशन चल रहा है हमारा reet ctet स्टेट की जो टेट भर्तियाँ होती है उनको लेकर दोस्तों। तो सही आंसर रहेगा छह नंबर का आपका अत्यल्प। अत्यधिक का अगर विलोम पूछा जाए तो अत्यल्प सही होता है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट की ओर। क्वेश्चन नंबर सात है दोस्तों हमारा, अवनत का विलोम होगा, उन्नत होगा, उत्कर्ष होगा, उच्च होगा या नत होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से कमेंट करेंगे सभी साथी। और एक बार जिन मित्रों ने शेयर नहीं किया, जो रेगुलर मेरे साथ जुड़े रहते हैं, रेगुलर मेरी क्विजों में भाग लेते रहते हैं, वो शेयर कर दें। फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने मित्रों के पास शेयर करें, अधिक से अधिक अपने मित्रों को जोड़ें दोस्तों। दोस्तों कोई सी भी जानकारी हो आपको मैं सबसे पहले देता हूं, चाहे reet भर्ती हो, ctet भर्ती हो या अदर स्टेट भर्तियों की जो जानकारी है वो आपको मिलती रहती है। और हर टॉपिक की क्विज मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं दोस्तों। प्रतिदिन रात नौ बजे हमारे क्विज का सिस्टम चल रहा है, जल्दी दो या तीन क्विजें आपको शाम को मिलेगी दोस्तों। सही आंसर रहेगा आपका यहाँ पे ऑप्शन ए, अवनत का होता है उन्नत दोस्तों। नेक्स्ट आठ नंबर क्वेश्चन है अनुराग। अनुराग का विलोम शब्द होगा। ऑप्शन ए है वैराग्य, ऑप्शन ब है विराग, ऑप्शन स है वितराग और ऑप्शन द है अराग। शब्द क्या दिया है? अनुराग। और अनुराग का विलोम शब्द होता है दोस्तों विराग। आपका ब ऑप्शन है जो यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट है अनुलोम का विलोम शब्द बताइए। प्रतिलोम, सही, विरोधी या निम्न। तो शब्द क्या दिया है आपको? अनुलोम। और पूछा क्या है अनुलोम का? अनुलोम का आपको पूछा है यहाँ पे विलोम शब्द। तो अनुलोम का दोस्तों विलोम शब्द क्या होता है, जल्दी से कमेंट करके बता दे सभी साथी। बहुत अच्छा दोस्तों, प्रतिलोम ए ऑप्शन है जो क्या रहेगा आपका यहाँ पे सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दस है दोस्तों हमारा, अर्जन का विलोम बताना है दोस्तों। अर्जन, अर्जन का विलोम क्या होता है? ए ऑप्शन है आपका वर्णन, बी ऑप्शन है वर्जन, स ऑप्शन है वेयन और द ऑप्शन है विनाश। तो शब्द क्या है? अर्जन। अर्जन का दोस्तों बहुत कम साथियों का सही होगा और बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये बहुत बार पूछा गया ये क्वेश्चन। अर्जन का अगर विलोम पूछा जाए दोस्तों तो आपका सही होगा वो होगा वहन।
ऑप्शन स है जो यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट है अधितयिका। अधितयिका का आपको अपोजिट विलोम बताना है दोस्तों। ऑप्शन ए है वनतयिका, ऑप्शन ब है अभितयिका, ऑप्शन स है उपतयिका और ऑप्शन द है वनस्थली। तो जल्दी से कमेंट करके के बताएं दोस्तों, अधितयिका का सही विलोम शब्द क्या होगा। बहुत अच्छा दोस्तों, क्या होगा? उपतयिका। स ऑप्शन है जो आपका क्या रहेगा यहाँ पे, सही रहेगा। नेक्स्ट है बारह नंबर क्वेश्चन, अमर का। अमर का विलोम शब्द बताना है दोस्तों। ऑप्शन ए है आपका मात्र, ऑप्शन ब है असुर, ऑप्शन स है मानव और ऑप्शन द है मरणशील। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। तो दोस्तों शब्द है आपका अमर, और अमर का अगर अपोजिट यानी विलोम पूछा जाए तो आपका होता है मात्र। ऑप्शन ए है जो यहाँ पे क्या रहेगा आपका, सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों आपका, आकस्मिक का विलोम शब्द बताइए क्या होता है। ऑप्शन ए है साम, सामयिक, ऑप्शन ब है अनुमानित, ऑप्शन स है पूर्वाभासित और ऑप्शन द है दैनिक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। तो क्वेश्चन में क्या है कि सामयिक जो सॉरी आकस्मिक का आपको क्या पूछा है, विलोम शब्द पूछा है, और आकस, आकस्मिक का विलोम शब्द होता है सामयिक। ऑप्शन ए है जो सही रहेगा। नेक्स्ट है चौदह नंबर का क्वेश्चन दोस्तों, आघात का विलोम शब्द बताइए। शब्द क्या है? आघात। ऑप्शन आपका ए ऑप्शन है अनाघात, बी ऑप्शन है साघात, स ऑप्शन है पूर्व कथित और द ऑप्शन है अनौपचारिक। तो शब्द क्या दिया आपको? शब्द दिया है आघात, और आघात का होता है दोस्तों अनाघात। आपका ए ऑप्शन है जो यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खल का विलोम शब्द बताओ। तो दोस्तों यहाँ पे खल का आपको क्या बताना है, विलोम शब्द बताना है। और जो मेरे किसान भाई जुड़े हुए हैं, किसान भाइयों के जो बेटे बेटियां या जो खुद किसानी का काम करते हैं, वो खल का मतलब पशु आहार मत समझ लेना दोस्तों। खल का अर्थ अलग अर्थ के अनुसार आपको यहाँ पे कमेंट करना है। ऑप्शन है आपका सुजन, ऑप्शन ब है सज्जन, ऑप्शन स है संत और ऑप्शन द है साधु। खल का विलोम शब्द क्या होता है दोस्तों? बहुत अच्छा दोस्तों, खल का विलोम शब्द होता है आपके सज्जन दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों सोलह नंबर का हमारा, पंडित शब्द का विलोम होगा क्या होगा? ऑप्शन ए है अज्ञानी, ऑप्शन ब है मूर्ख, ऑप्शन स है मूड और ऑप्शन द है अनाड़ी। शब्द क्या दिया है? पंडित। पंडित का आपको क्या पूछा है यहाँ पे? विलोम पूछा है दोस्तों। तो पंडित का विलोम शब्द क्या होता है दोस्तों? पंडित का विलोम शब्द होता है हमेशा मूर्ख दोस्तों। तो आपका यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही रहेगा? ऑप्शन ब है जो क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट है, नख का, नख शब्द का प्रतिलोम होगा, प्रतिलोम विलोम एक ही बात है दोस्तों, या विपरार्थी। तो नख शब्द का आपको क्या बताना है, प्रतिलोम या विलोम बताना है। ऑप्शन ए है आपका चोरी, ऑप्शन ब है सिख, ऑप्शन द स है चूड़ा और ऑप्शन द है केस पास। शब्द क्या दिया है? शब्द दिया है नख, और नख का अगर आपको विलोम पूछा जाए तो आपका सही आंसर होगा सिख दोस्तों। ऑप्शन ब है जो क्या रहेगा यहाँ पे, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हे शब्द का विलोम नहीं है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताइए जल्दी से कौन सा शब्द है जो हे का विलोम नहीं है दोस्तों। ऑप्शन ए है आपका प्रेम, ऑप्शन ब है आपका स्नेह, ऑप्शन स है आपका प्यार और ऑप्शन द है आपका घृणा। बहुत अच्छा दोस्तों, हे शब्द का विलोम, हे या घृणा एक ही शब्द है दोस्तों, ये पर्यायवाची है दोस्तों आपस में। प्रेम स्नेह प्यार ये भी पर्यायवाची है। तो हे का यहां पे क्या पूछा है, विलोम नहीं है। कौन सा नहीं है आपके, घृणा नहीं है दोस्तों, ये क्या है, पर्यायवाची है इसका। बाकी तीनों की बात की जाए तो ये क्या है, इसके विलोम है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर हमारा, साहस शब्द का विलोम है। ऑप्शन ए है भीति, ऑप्शन ब है हिम्मत, ऑप्शन स है डरना और ऑप्शन द है वीरता। तो सभी को पता है साहस शब्द का विलोम क्या होगा। साहस का डरना नहीं होता है दोस्तों, साहस का डरना नहीं होता है। सही ऑप्शन नहीं होगा दोस्तों आपका यहाँ पे, सही ऑप्शन जो बता रहे हैं उनका गलत है। साहस का विलोम पूछा जाए तो हमेशा होता है भीति। ऑप्शन ए है जो क्या रहेगा आपका, सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट की ओर। ईसत, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे ही शब्द पढ़ा है बहुत इंपॉर्टेंट बता रहा हूं। ईसत शब्द का विलोम होगा, पर्याप्त होगा, प्रचुर होगा, उपयुक्त होगा या ठीक होगा। ईसत शब्द का पूछा है दोस्तों। तो ईसत शब्द की अगर हम बात कर रहे हैं विलोम शब्द की, तो ईसत शब्द का जो विलोम होता है वो होता है प्रचुर। ऑप्शन ब है जो आपका क्या रहेगा यहाँ पे, सही रहेगा। नेक्स्ट है आपका दाता शब्द का विलोम नहीं है। शब्द क्या दिया आपको, दाता, और पूछा क्या है, इसका विलोम कौन सा नहीं है दोस्तों। ऑप्शन ए है दानी, ऑप्शन ब है कृपण, ऑप्शन स है कंजूस और ऑप्शन द है सोम। तो दाता शब्द का विलोम नहीं है, दाता या दानी दोनों पर्यायवाची हो गए, तो आपका ऑप्शन ए है जो यहाँ पे क्या हो गया, सही हो गया दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बाईस नंबर, विनीत शब्द का विलोम है विनम्र, आज्ञाकारी, उदंड या शिष्ट।
शब्द क्या दिया है? विनीत। और विनीत का दोस्तों विलोम पूछा जाए तो विनीत का जो विलोम होता है वो होता है उदंड। सह ऑप्शन आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट है तेईस नंबर, विधि शब्द का विलोम है। ऑप्शन ए है अवधि, ऑप्शन ब है सुविधि, ऑप्शन स है प्रतिबंध और ऑप्शन द है निर्विधि। जो शब्द क्या दिया है? विधि दिया है और विधि का आपको क्या पूछा है? विलोम। तो विलोम होता है अविधि दोस्तों। आपका ए ऑप्शन है जो क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सापेक्ष शब्द का विलोम होगा, क्या होगा? ऑप्शन ए है निरपेक्ष, ऑप्शन ब है पक्षपाती, ऑप्शन स है तटस्थ और ऑप्शन द है सपक्ष। शब्द क्या दिया है? सापेक्ष। और सापेक्ष का विलोम होता है हमेशा निरपेक्ष दोस्तों, सापेक्ष का निरपेक्ष। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीस नंबर दोस्तों हमारा, पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, शूद्र शब्द का विलोम नहीं है। ऑप्शन ए है विशाल, ऑप्शन ब है मान, ऑप्शन स है वृहत और ऑप्शन द है छोटा। शब्द क्या है? शूद्र। और शूद्र का विलोम क्या पूछा यहाँ पे? नहीं है। कौन सा नहीं है? तो शूद्र का विलोम नहीं है यहाँ पे छोटा। शूद्र का मतलब क्या होता है? छोटा, आकार में छोटा। चलते हैं नेक्स्ट की ओर। क्षणिक शब्द का, क्षणिक शब्द का विपरीतार्थिक है। ऑप्शन ए है शाश्वत, ऑप्शन ब है नश्वर, ऑप्शन स है सनातन और ऑप्शन द है अंबर। तो सब क्षणिक शब्द का विलोम पूछा है और क्षणिक का विलोम होता है दोस्तों शाश्वत। आपका ए ऑप्शन है जो क्या हो जाएगा यहाँ पे? सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, उत्कर्ष शब्द का विलोम होगा अपकर्ष, विकास, उन्नति या प्रगति। तो दोस्तों शब्द क्या दिया? उत्कर्ष। और उत्कर्ष का क्या पूछा है आपको दोस्तों? उत्कर्ष का पूछा है विलोम, तो उत्कर्ष का होता है अपकर्ष दोस्तों। ए ऑप्शन है जो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो दोस्तों शेयर किस किस ने नहीं किया, जल्दी से शेयर कर दो, लाइक कर दो दोस्तों, और सभी साथी फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर करो। reet ctet और स्टेट टेट की जो साथी तैयारी कर रहे हैं उनको यहाँ पे लेकर आने का काम है दोस्तों आपका, तो अधिक से अधिक शेयर करते जाओ। चलते हैं अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन की ओर दोस्तों। स्तुति शब्द का विलोम है। शब्द क्या दिया है? स्तुति। ऑप्शन ए है आपका प्रशंसा, ऑप्शन ब है निंदा, ऑप्शन स है पूजा और ऑप्शन द है बुराई। शब्द है स्तुति। स्तुति का मतलब हमारा क्या होता है दोस्तों? प्रशंसा भी होता है। लेकिन दोस्तों स्तुति की अगर बात की जाए विलोम की तो होती है निंदा। स्तुति की क्या होती है दोस्तों? निंदा दोस्तों। स्तुति मतलब किसी की अच्छाई बताना, किसी की बातें हैं ना वो अच्छी बातें बताना और किसी की निंदा करना। चलते हैं नेक्स्ट की ओर। संपन्न शब्द का प्रतिलोम होगा। ऑप्शन ए है निर्धनता, ऑप्शन ब है वैभवशाली, ऑप्शन स है असंपन्न और ऑप्शन द है विपन्न।
तो ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बताइए जल्दी से, संपन्न शब्द का प्रतिलोम होगा। ज्यादातर साथी असंपन्न कर रहे हैं, तो दोस्तों असंपन्न नहीं होगा, विपन्न होगा। आपका द ऑप्शन है जो क्या रहेगा यहाँ पे, सही रहेगा। तीस नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मुख्य का विलोम होगा, गौण होगा, प्रमुख होगा, प्रधान होगा, हे होगा। शब्द क्या दिया आपको? मुख्य। और मुख्य का अगर विलोम पूछा जाए तो हमेशा क्या होता है? गौण होता है दोस्तों, मुख्य का गौण होता है। चलते हैं इकतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। इकतीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्न में से विलोम शब्दों का कौन सा युग्म सही है? सही युग्म बताना है। ऑप्शन ए है संग असंग, ऑप्शन ब है आकाश धरती, ऑप्शन स है अवनत नत और ऑप्शन द है स्तुति निंदा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। पूछा क्या है? युग्म सही है। कौन सा युग्म सही है? आकाश का क्या होता है दोस्तों? पाताल होता है, तो ये तो गलत हो गया। तो आपका द ऑप्शन है स्तुति निंदा, ये सही है दोस्तों, अभी भी हमारे आया था, तो द ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे? सही हो जाएगा। नेक्स्ट की ओर चलते हैं। निम्न में से सही विलोम शब्दों के युग्म को चुनिए। ऑप्शन ए है दुर्जन साधुजन, ऑप्शन ब है मेहमान अतिथि, ऑप्शन स है रुक्ष इंसुग्ध और द है वेमन से नव वेमन से न वेमन से। तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर रहेगा दोस्तों, पूछा क्या है? विलोम शब्दों का कौन सा युग्म है जो सही है? और बहुत सारे साथी यहाँ पे करेंगे गलत इसको। वेमन से न, न वेमन से ये गलत है दोस्तों। मेहमान अतिथि ये भी गलत है, दुर्जन साधुजन ये भी गलत है, रुक्ष स्निग्ध होगा दोस्तों। सही ऑप्शन है जो आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा तैंतीस नंबर का दोस्तों, निम्न विलोम शब्द युग्मों में से कौन सा सही नहीं है? तो थोड़ा सा दोस्तों आपको दिखाई में प्रॉब्लम हो सकती है, तो मैं बोल रहा हूं ध्यान से सुन ले इनको। पहला ऑप्शन है प्रसारण संकुचन, बी ऑप्शन है ओजस्वी निस्तेज, स ऑप्शन है विज्ञ अनभिज्ञ और द ऑप्शन है नागरिक ग्रामीण। पूछा क्या है? पूछा क्या आपसे कि निम्न विलोम शब्द युग्मों में से कौन सा सही नहीं है? तो कौन सा सही नहीं है दोस्तों आपका? आपका सही नहीं है यहाँ पे ऑप्शन स विज्ञ अनभिज्ञ दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट की ओर। निम्न में से गलत विलोम शब्द युग्म को चुनिए। गलत कौन सा है दोस्तों इनमें से? सफल असफल, भेद विभेद, रित अनरित, क्षमा दंड। तो यहाँ पे पूछा है आपको गलत, और गलत कौन सा है? भेद मतभेद होता है दोस्तों। तो आपका सही ऑप्शन होगा ब दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पैंतीस नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द युग्म नहीं है? कौन सा नहीं है? परोपकार उपकार, तरुण वृद्ध, नैसर्गिक कृत्रिम उग्र सौम्य, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पे गलत कौन सा है आपका? परोपकार अपकार नहीं होता है दोस्तों, परोपकार उपकार होता है। तो आपका ए ऑप्शन है जो क्या है यहाँ पे गलत युग्म है, सही युग्म नहीं है दोस्तों। ए ऑप्शन जो है यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संकीर्ण का सही विलोम शब्द है विदीर्ण, विस्तीर्ण, विशाल, कोई नहीं है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। संकीर्ण बहुत छोटा, विस्तीर्ण बहुत लंबा। ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट की ओर। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न विलोम शब्द युग्मों में से गलत शब्द युग्म है। क्रिया क्रिया, प्रवृत्ति निर्वृत्ति, सृजन संहार। यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन द है, इसके अंदर कुछ मेरे को मिस्टेक लग रही है तो ऑप्शन द को हम हटा देते हैं। तीन ऑप्शनों में से ही आपको बताना है, गलत युग्म बताना है दोस्तों सैंतीस नंबर क्वेश्चन में। तो सैंतीस नंबर क्वेश्चन में क्रिया अनुक्रिया होता है आपका, तो ये क्या हो गया, सही ऑप्शन हो गया और ये गलत युग्म है दोस्तों। अंतिम क्वेश्चन अड़तीस की ओर चलते हैं, जो सही नहीं है उसे छांटिए, गलत कौन सा है? ऑप्शन ए है विनीत उद्दंड, ऑप्शन बी है वादी विवादी, ऑप्शन स है चतुर मूड और ऑप्शन द है मुख वाचाल। तो सही यहाँ पे गलत कौन सा है दोस्तों? यहाँ पे गलत है आपका वादी विवादी, ऑप्शन ब है जो क्या रहेगा यहाँ पे सही रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों विलोम शब्दों से जो आज तक के reet एग्जाम हो या ctet एग्जाम हो या टेट एग्जामों में जो भी मेरे को क्वेश्चन आए हुए मिले वही क्वेश्चन इस वीडियो में आपके सामने मैं लेकर आया हूं। तो कैसे लगे एक बार कमेंट कर दें दोस्तों। अगर अच्छे लगे हैं, पसंद आए हैं तो अपने मित्रों के पास शेयर करने का प्रयास करें दोस्तों। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अपने मित्रों के पास शेयर करें। और दोस्तों जो क्वेश्चन ले रहा लेकर आ रहा हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे एग्जाम के लिए। चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों, और अपने मित्रों के पास अधिक से अधिक सभी साथी है जो पहुंचाने का प्रयास करें। हर एक वीडियो को अपने मित्रों के पास शेयर करें जिससे वो भी हमारे साथ जुड़ सकें और इन क्विजों का फ़ायदा उठा सके दोस्तों। हर रात नौ बजे आप तैयार रहे इन क्विजों के अंदर भाग लेने के लिए दोस्तों। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।